शिक्षक भर्ती की कटाफ से संबंधित ये ऐसे 10 कारण हैं जिनकी वजह से पीआरटी की जो कटाफ है वो यहाँ पर कम जाने वाली है। आप इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखते रहिएगा। सारा डेटा हमने यहाँ पर तैयार कर लिया है और सभी फैक्टर्स पर बात करने वाले हैं, विद प्रूफ आपको समझाएंगे, दिखाएंगे और आप हमारी बात से 101% यहाँ पर सहमत होंगे और ये आपकी फाइनल कटाफ रहने वाली है। मैं डीबी की कटाफ नहीं बता रहा हूँ, ये फाइनल कटाफ रहेगी। अगर इतने नंबर आपके आ रहे हैं तो बेहिचक आप समझ जाइए कि आपकी एक सीट बिहार शिक्षक भर्ती में पीआरटी में जो उन्नासी हज़ार कुछ पदों पर भर्ती आपकी चल रही, लगभग अस्सी हज़ार पदों पर, उसमें आपका सिलेक्शन यहाँ पर हर हाल में हो ही जाएगा। रिजल्ट आप सभी को पता है कि 15 अक्टूबर के आसपास आ जाएगा। इसके बाद आपकी डीबी होगी और नवंबर में आपकी जो ज्वाइनिंग होगी वो करवा दी जाएगी। नवंबर में आपकी ट्रेनिंग शुरू होगी, सभी डाइट पर आपको भेजा जाएगा। 45 दिन की आपकी ट्रेनिंग होगी और जिस दिन आपको डाइट पर भेजा जाएगा वो दिन आपका रहेगा ज्वाइनिंग का, मतलब ज्वाइनिंग भी आपकी करवा दी जाएगी और सैलरी भी आपको यहाँ पर दी जाएगी। सैलरी लगभग चालीस हज़ार कुछ रुपए आपको यहाँ पर दी जाएगी, जो कि हमने पिछले वीडियो में बता दिया है। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले एक छोटी सी सूचना मैं आपको और बता दूं, अगर आप बिहार में आगामी जो एट्थ फेज की भर्ती होने वाली है, जिसमें सिक्स टू एट्थ की वैकेंसी है, tgt और pgt की वैकेंसी है। सिक्स टू एट्थ के लिए और tgt और pgt के लिए सबको पता है कि एससीईआरटी पढ़ना है, चूँकि एससीईआरटी आपके सिलेबस में है। खास करके हमने सिक्स टू एट्थ के लिए तीन पार्ट में एससीईआरटी को डिवाइड कर दिया है। तो थ्री पार्ट्स में एससीईआरटी को जो डिवाइड किया गया है, फर्स्ट पार्ट है लैंग्वेज टीचर का, जिसमें हमने हिंदी के नोट्स तैयार कर लिए हैं। सेकेंड पार्ट आपका है एसएसटी टीचर का, history, geography, polity, economics, EVS, जो भी चीज़ें आने वाली हैं और करंट अफेयर, ये आपको एसएसटी के पार्ट में मिलेगा। प्लस यहाँ पर साइंस एंड मैथ पोर्शन तैयार कर लिया गया है। तो आप आराम से इन सभी नोट्स को परचेज कर लीजिए। पूरी तेईस किताबों की जो एस सी ई आर टी तेईस किताबें हैं उनका निचोड़ पीडीएफ बना दिया गया है। दो सौ बाईस पेज का पीडीएफ है, आप अभी से परचेज के लिए अच्छे से पढ़िए ताकि आपका सिलेक्शन यहाँ पर हो ही जाए, क्योंकि आपका जो एग्जाम होगा सिक्स टू एट्थ वाला या tgt और pgt वाला जो एट्थ फेज की शिक्षक भर्ती आएगी दो से पाँच दिसंबर के बीच में प्रस्तावित है, ऑफलाइन तरीके से कंडक्ट कराया जाएगा। तो पचास से साठ दिन बचे हुए हैं, आप अभी से S C E R T notes purchase कर लीजिए, पढ़िए। इस वीडियो में सबसे पहले आप एस सी ई आर टी notes के बारे में देख लीजिए, उनका DEMO देख लीजिए, फिर आप भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी को पता है आपके सिलेबस में bpsc एससीईआरटी पूछेगा और अभी इतना समय आपके पास नहीं है कि एससीईआरटी की बुक्स आप अच्छी तरीके से पढ़ पाएँ। हमने तेईस किताबों का एससीईआरटी का जो निचोड़ पीडीएफ है वो सिंगल फाइल यानी कंप्लीट ई बुक में यहाँ पर तैयार कर दिया है, जिसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कितने कायदे से हमने जो है यहाँ पर तैयार किया है। ये मात्र दो सौ समथिंग पेज का है आप अगर इसे आठ घंटे या दस घंटे दे करके एक बार पढ़ लेते हैं और फिर दोबारा आठ या दस घंटे दे करके एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं तो मैं गारंटी लेता हूं कि आप पचहत्तर प्लस अपने एग्जाम में जरूर ले आएंगे अगर ईमानदारी के साथ आप पढ़ाई करेंगे तो। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, सब कुछ मैंने विधिवत यहाँ पर रखा हुआ है, सारे नोट्स आपको कंप्लीट मिलने वाले हैं। तो ये नोट्स कैसे ले सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करिएगा, जहां पर लिंक दिया गया है, साथ साथ कमेंट बॉक्स को चेक करिएगा, वहां पर ऑनलाइन बाई करने का लिंक दिया गया है, आप ऑनलाइन खरीद सकते हैं। तुरंत पीडीएफ आपको वहां पर लिंक के द्वारा मिल जाएगी जैसे आप ऑनलाइन खरीदेंगे। या फिर आप मुझे इस नंबर चौरानवे पचपन अट्ठाईस सत्ताईस तिरानवे पर भी Whatsapp करके जो है इस पीडीएफ को ले सकते हैं। मात्र वन डबल नाइन इसका प्राइस रखा गया है और ये काफ़ी मेहनत करनी पड़ी हमें, इसके बाद टाइप करवाना पड़ा है, काफ़ी पैसा खर्च हुआ, आप लोग समझ रहे होंगे। तो वन नाइन नाइन बहुत कम चार्ज रखा गया है। अगर आप इस एस सी ई आर टी को अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं तो मैं गारंटी लेता हूं कि आप एग्जाम अपना क्रैक कर लेंगे और अभी आपके पास टाइम है, आराम से आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। bpsc यही पूछेगा क्योंकि एस सी ई आर टी आपके सिलेबस में दिया गया है। आइए सबसे पहले आंकड़ों पर नजर डालते हैं। अभी इससे पहले जो हमने कट ऑफ बनाया था वो सीटेट के आंसर की नहीं आई थी, उससे पहले हमने तैयार किया था, लेकिन इस बार की जो कट ऑफ है सीटेट की आंसर की आने के बाद यहाँ पर तैयार की जा रही है। बाकी बहुत से अन्य फैक्टर्स हैं, उन पर हम बात करने वाले हैं, आप लोग जब वीडियो को अंत तक देखेंगे तो समझ जाएंगे। तो यहाँ पर सीटेट का जब हमने रिजल्ट देखा तो मैं देख रहा हूँ कि लगातार जो रिजल्ट आपका आ रहा है वो नौ परसेंट, दस परसेंट, आठ परसेंट और इस बार भी जो रिजल्ट आएगा वो लगभग मैं मान के चल रहा हूँ कि दस परसेंट जो लोग होंगे जो फर्स्ट पेपर यहाँ पर क्लियर कर रहे होंगे। अब बहुत से ऐसे बच्चे होंगे जो फर्स्ट पेपर अपनी अपनी कैटेगरी के हिसाब से क्लियर कर रहे होंगे, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो नब्बे या नब्बे से अधिक अंक लेकर के भी यहाँ पर आए होंगे। अगर हम इस बार बात करें तो बिहार में दो लाख तीस या इकतीस हजार के समथिंग ऐसे लोग थे जो यहाँ पर इस बार वाले सीटेट इन जुलाई दो हज़ार तेईस के सीटेट में अपीयर हुए हैं। अगर हम इसका दस परसेंट देखें तो तेईस हजार लोग जो होंगे वो सीटेट को यहाँ पर पास कर रहे होंगे जो कि बिहार के रहने वाले होंगे। ऐसे में मैं मान सकता हूँ एक मोटा सा आंकड़ा यहाँ पर हमारे पास है कि जो तेईस हजार लोग होंगे ये भाई सीटेट का भी एग्जाम दिए हैं और हो सकता है कि इनका अपेयरिंग भी रहा हो, चूंकि सीटेट के अलावा बीएड और डीएलएड जो भी अपेयरिंग वाले स्टूडेंट थे उनको भी लिया गया था। तो ये अपने उलझे होंगे बीएड और डीएलएड के कोर्स को कंप्लीट करने में, फिर सीटेट की तैयारी करने में, फिर लास्ट में इनको मौका मिल पाया होगा, फिर ये अपनी तैयारी की है बिहार वाली। तो इनके पास ज़्यादा समय नहीं बचा था। ऐसे में एक आंकड़ा यहाँ पर यह जा रहा है मोटा मोटा कि पाँच हज़ार ऐसे बच्चे होंगे जो मैं कट ऑफ बताऊंगा उस कट ऑफ के रेंज में आने वाले हैं और इनका यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है। बाकी जो यहाँ पर बच्चे हैं अट्ठारह हज़ार वो तो वैसे ही यहाँ पर बाहर हो जाएंगे। तो यहाँ से एक आंकड़ा क्लियर ये होता है कि जो अभी सीटेट अपेयरिंग वाले बच्चे हैं लगभग पाँच हज़ार या इससे कम, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं, यही बच्चे इस बिहार शिक्षक भर्ती में सेलेक्ट होने वाले हैं। अब आइए एक आंकड़ा और डालते हैं। अभी आपको पता है कि जो tgt और pgt का रिजल्ट है वो भी साथ साथ आने वाला है। तो इसमें के एक से डेढ़ हज़ार, दो हज़ार बच्चे ऐसे होंगे जो ये पीआरटी में भी सेलेक्ट हो रहे होंगे और tgt और pgt में तो इनका सिलेक्शन फिक्स ही है। तो ऐसे में ये tgt और pgt को ही ज्वाइन करेंगे, पीआरटी ज्वाइन नहीं करेंगे। अब देखिए पीआरटी वही सेलेक्ट हो रहा होगा जो डीएलएड भी किया है और बीएड भी किया है, तो ऐसे में एक से डेढ़ हज़ार बच्चे मिल सकते हैं, इससे ज़्यादा बच्चे नहीं मिलेंगे। लेकिन ये यहाँ पर बच्चे ऐसे होंगे जो दोनों में यहाँ पर सेलेक्ट हो रहे होंगे। तो आपने ये भी समझ लिया। तीसरा सबसे बड़ा मुद्दा, जो नियोजित शिक्षक हैं, अगर आपने देखा होगा हमने कई वीडियो में बताया है कि नियोजित शिक्षक को सरकार दशहरा तक या दशहरा से पहले पहले दुर्गा पूजा तक इनको भाई परमानेंट करने जा रही है, इस राज्यकर्मी का दर्जा देने जा रही है। और नियोजित शिक्षक ऐसे जानने में मेरे बहुत सारे हैं जो इस सेवेंथ फेज की शिक्षक भर्ती में जो है एग्जाम दिए हैं, जो कि ये सिक्स फेज में चयनित हुए थे या इससे अलग अलग फेज में चयनित हुए थे और अभी राज्यकर्मी का दर्जा इनको नहीं मिला था। तो राज्यकर्मी का दर्जा और अच्छी सैलरी लेने के लिए, जो कि अभी इनकी सैलरी लगभग जो है पच्चीस हज़ार के समथिंग यहाँ पर मिल रही, लेकिन जैसे ही ये वाला एग्जाम में क्लियर कर लेंगे सेवेंथ फेज वाला, तो इनकी जो सैलरी होगी वो चालीस हज़ार या इकतालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार जो भी सैलरी यहाँ पर मिल रही अलग अलग जो है जूनियर वाली और tgt pgt वाली, इसके अलावा पीआरटी वाली, वो यहाँ पर दी जाएगी, प्लस राज्यकर्मी का दर्जा दे दिया जाएगा। तो सरकार ने ऐलान कर दिया है कि नियोजित शिक्षकों को हम दशहरा तक या दुर्गा पूजा तक इनको भी राज्यकर्मी का दर्जा दे देंगे। तो ऐसे में आप मान के चलिए कि कम से कम पाँच हजार प्लस ऐसे छात्र होंगे और ज़्यादा ही होंगे, मैं आंकड़ा लेके चल रहा हूं कि पाँच से सात हजार ऐसे छात्र होंगे जो जो ऐसे शिक्षक होंगे जो यहाँ पर पहले से सेलेक्ट हैं और सेवेंथ फेज का एग्जाम दिए हैं। जब ये राज्यकर्मी का दर्जा इनको मिल जाएगा तो ये इसमें डीबी नहीं कराएंगे, तो ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होगा और कट ऑफ इससे बिल्कुल यहाँ पर 101% कम होने वाली है। तो ये सबसे बड़ा फैक्टर यहाँ पर काम कर रहा है। अब अगर आइए हम केबीएस के रिजल्ट पर बात करें तो देखिए केबीएस का रिजल्ट अभी आया ही नहीं है। उम्मीद है कि इसी हफ्ते आज भी आ सकता है, कल भी आ सकता है, किसी भी दिन आ सकता है। तो केबीएस का रिजल्ट आ तो जाएगा, भले ही कितने भी अच्छे नंबर होंगे, जो लड़का केबीएस में क्वालिफाई कर रहा होगा और जो यहाँ पर बिहार में भी जो है क्वालिफाई कर रहा होगा डीबी के लिए, तो वो तो केबीएस का भी इंटरव्यू देगा और यहाँ भी डीबी कराएगा, तो इससे बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। लेकिन हाँ, अगर फाइनल रिजल्ट जो केबीएस का होगा बिहार शिक्षक भर्ती से पहले, जिस अगर केबीएस की ज्वाइनिंग बिहार शिक्षक भर्ती की ज्वाइनिंग से पहले हो जाती है, तो यहाँ पर लगभग तीन हज़ार जो सीटें होंगी वो यहाँ पर पीआरटी की खाली होंगी। ऐसे में जो काउंसलिंग बाद में होगी, मतलब काउंसलिंग की प्रक्रिया अगर सीटें 100% सरकार को भरनी है, सरकार 100% सीटें यहाँ पर भरेगी, तो 3000 बच्चों को बाद में भी यहाँ पर बुलाया जाएगा, तो इससे भी कटा पर असर देखने को मिलेगा, लेकिन अभी इसका असर देखने को बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं मिलने वाला है।
तो ये चीज़ें आपने समझ लिया। बाकी बहुत से बच्चे इधर उधर सेलेक्ट भी हैं और बहुत से बच्चे ऐसे थे जो सेलेक्ट भी हैं और गए हुए थे एग्जाम देने के लिए। उनका ये कहना था हमसे जिन जिन लोगों की मुलाकात हुई कि सर बहुत परेशान हो गए बिहार आकर के और यहाँ रुक नहीं पाएंगे, यहाँ सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, मैं जहाँ जॉब कर रहा हूँ वहीं ही ठीक है। तो बहुत से ऐसे बच्चे होंगे जो छोड़ेंगे। तो ये सभी फैक्टर्स हैं यहाँ पर जिनकी वजह से रिजल्ट जो है आप सभी का यहाँ पर सही आने वाला है और कट ऑफ यहाँ पर कम जाने वाला है। रिजल्ट जो आएगा वो डीएलएड के ही छात्रों का आएगा, चूंकि आप सभी को पता है एनसीटी का जो लेटर है 4 सितंबर वाला, वो सभी 4 सितंबर को एनसीटी ने अपना जो लेटर है वो सभी जो राज्यों को, सभी केंद्र शासित प्रदेशों को भेज दिया है और उसमें बता दिया है कि बीएड जो है पीआरटी के लिए एलिजिबल नहीं है। तो बिहार में जो बीएड का रिजल्ट है वो बिल्कुल सरकार यहाँ पर देने वाली नहीं है। अब देखिए 75% और 100% सीट भरने वाला मामला क्या, देखिए bpsc के चेयरमैन ने साफ साफ कहा था कि अगर हमें कैंडिडेट पर्याप्त नहीं मिल पाते हैं तो हम इतना जरूर करेंगे कि जो भर्ती आपकी 1,70,000 पदों पर चल रही है इसका टोटल हम 75% जो सीट है वो हर हाल में भरेंगे। चाहे मुझे जो कट ऑफ यहां पर बताई गई है, आप स्क्रीन पर देखिए 40%, 36.5%, 34%, 32%, इसको भले ही मुझे कम करना पड़े, लेकिन यहां पर मामला क्या है, यहां पर मामला यह है कि सीटें जो होंगी वो 100% भरने का मतलब ये हो गया, जब अगर कट ऑफ पर बच्चे उनको मिल जाएंगे, जो मिनिमम कट ऑफ bpsc ने रखी है, अगर इस मिनिमम कट ऑफ पर बच्चे मिल जाते हैं तो 100% सीट को भरेगा। तो डरने की कोई भी जरूरत यहाँ पर नहीं है। जनरल कैटेगरी के जो भी सीटें होंगी वो 100% भरी जाएंगी, क्योंकि जनरल कैटेगरी की ही कट ऑफ सबसे ज़्यादा यहाँ पर हाई होने वाली है। क्योंकि जनरल कैटेगरी में जो मेल कैटेगरी होगी इसमें जो फीमेल होगी कम से कम 1 से 1.5 हज़ार मेरा अनुमान है कि वो भी जो है आकर के यहाँ पर सेलेक्ट होंगी, तो पुरुष की सीट यहाँ पर लेकर के जाएंगी, महिला की सीट यहाँ पर खाली होगी, तो महिलाओं की कट ऑफ यहाँ पर कम जाने वाली है। ये बात बिल्कुल यहाँ पर फिक्स है। तो जाहिर सी बात है कि 100% सीटें आपकी भरी जाएंगी। ये 75% वाला तभी लागू होगा जब मिनिमम कट ऑफ पर अभ्यर्थी ना मिले, और ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। इस भर्ती में इतनी बड़ी भर्ती हो रही है और लगभग साढ़े तीन से चार लाख अभ्यर्थी जो है सम्मिलित हुई हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि अस्सी हज़ार बच्चे पीआरटी में ना मिलें। तो पीआरटी में मिनिमम कट ऑफ पर अस्सी हज़ार प्लस नहीं, मेरा जो आंकड़ा था जो मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि लगभग एक लाख बीस या एक लाख तीस हज़ार जो बच्चे होंगे वो मिनिमम कट ऑफ पर क्वालिफाई हो रहे होंगे। तो जब एक लाख बीस हज़ार क्वालिफाई हो रहे हैं, अस्सी हज़ार लेना है तो चालीस हज़ार यहाँ से बाहर हो जाएंगे। आप चीज़ समझ चुके होंगे। तो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट सीट भरी जाएगी। अच्छा, दूसरी बात है, बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो ओएमआर अभी उनकी आई नहीं है और ओएमआर वो देख नहीं पा रहे हैं, कोई नहीं देख पा रहा है, और वो अपने अपने जो रिजल्ट को जो जोड़ रहे हैं आंसर की के हिसाब से, वो कुछ ऐसे बच्चे होंगे जो गलत पलत भी जोड़े होंगे, मैं इस चीज़ को मानता हूँ, उन्होंने जोड़ लिया होगा, हमने भी टिक किया, ये भी टिक किया, ये भी सही है, ये भी, जब ओएमआर आएगी तो हकीकत वहाँ पर कुछ बदल जाएगी। तो एक इशू यहाँ पर इसका भी आने वाला है, जब ओएमआर साथ साथ आएगी, ओएमआर देखेंगे तो पहले तो जोड़ रहे होंगे 60 बन गया, फिर जोड़ेंगे देखिए 55 हो गया ओएमआर में, ये हमने बबल गलत भर दिया या गलत ही या हमसे कहीं गलती से ब्लैंक हो गया, तो इसका भी यहाँ पर होगा। और सीट अस्सी हज़ार है तो अस्सी हज़ार सीट बहुत होती है, अस्सी हज़ार सीट कम नहीं होती, इस चीज़ को भी आप ध्यान रखिए। अब देखिए ऑब्जेक्शन जो अभी हमने किया हुआ है, चार क्वेश्चन पे किया है, बहुत से बच्चों ने और किया है, तो उम्मीद यही है कि bpsc अगर पाँच सौ रुपये इस बार ली है तो सही तरीके से काम करेगी, जो प्रूफ दिया गया है उस प्रूफ को चेक करेगी। पिछली में तो उसने क्या किया, खाना पूर्ति कर दिया, उसने अपनी तरफ से बिना देखे रिमार्क फिल कर दिया कि हमने जो दिया बस वही सही है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। अगर ऐसा होगा तो ये क्वेश्चन जो होंगे वो कोर्ट में चैलेंजिंग होंगे और जाहिर सी बात है कि इस पर bpsc को या सरकार को नंबर देना ही पड़ेगा, क्योंकि जो गलत है वो गलत है, जो सही है वो सही है। तो तीन चार नंबर यहाँ पर और घटने बढ़ने वाले हैं, किसी के घटेंगे किसी के यहाँ पर बढ़ेंगे, तो इसका भी एक असर यहाँ पर देखने को जरूर मिलेगा। अब जो प्रोविजनल आंसर की आपकी आई हुई थी, चाहे वो फर्स्ट प्रोविजनल आंसर की हो चाहे सेकंड प्रोविजनल आंसर की हो, उसमें आपने देखा होगा कि सभी के जो मार्क्स हैं वो कम से कम तीन नंबर और अधिकतम सात नंबर, यानी तीन से सात नंबर जरूर घटे हैं। और अभी तक हमने जो कटाफ बनाई थी वो प्रोविजनल आंसर की आने से पहले जो आप लोगों ने इधर उधर कोचिंग से मिलाया था उसके बेस से, जो आपने डेटा दिया था उसके बेस से हमने कटाफ को तैयार किया था। तो तीन नंबर तो भाई साहब कटाफ आपकी वैसे ही यहाँ पर डाउन हो चुकी है मेरी पहली वाली कटाफ से। तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं यहाँ पर। सबसे बड़ा प्रोविजनल आंसर की, दूसरी बात बीएड तो वैसे भी सम्मिलित यहाँ पर हो ही नहीं रहा है, तीसरी बात हंड्रेड परसेंट सीटें यहाँ पर भरी जाएंगी, पचहत्तर परसेंट वाला कोई रूल ही यहाँ पर नहीं रहेगा। नियोजित शिक्षक पाँच से सात हजार कम से कम सीट आपके लिए खाली करेंगे, जो कि आप सभी के लिए बहुत ही प्लस पॉइंट यहाँ पर रहने वाला है। साथ ही साथ अगर हम बात करें कुछ ओएमआर वाले इशू रहेंगे, तो ये चीजें आपने यहाँ पर समझ लिया। और अब हम आते हैं अपनी फाइनल कट ऑफ पर। तो देखिए कट ऑफ हम यहाँ पर सबसे पहले जो बताने वाले हैं वो बताएंगे ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की। तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 40% आपको लाना होगा, जनरल में भी 40% लाना होगा, मतलब 48 नंबर आपको यहाँ पर लाना होगा। तो इसका मतलब ये हो गया अट्ठावन से 60 नंबर जो है यहाँ पर कट ऑफ जाने वाली है। तो अगर बिहार राज्य के रहने, चलिए मैं इस तरीके से कट ऑफ बताता हूँ, यहाँ पर ऐसे देख लीजिए, ज़्यादा आपको यहाँ पर क्लियर रहेगा। और सबसे पहले वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। काफी मेहनत करनी पड़ी तब जाकर के वीडियो यहाँ पर तैयार हो रहा है। देखिए जनरल कैटेगरी में चालीस परसेंट नंबर लाना है, ओबीसी में छत्तीस दशमलव पाँच परसेंट लाना है, ईबीसी में चौंतीस परसेंट नंबर लाना है, एस सी, पीएच और फीमेल को बत्तीस परसेंट नंबर लाना है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को यहाँ पर चालीस परसेंट नंबर लाना है। जो बिहार के यहाँ पर रहने वाले हैं उनके लिए ये डेटा यहाँ पर बताया गया है। बाकी बिहार के जनरल कैटेगरी के छात्र, बिहार के अलावा जितने भी जो है अदर स्टेट के मेल कैटेगरी कैंडिडेट हैं उनको 40% ही नंबर लाना है, मतलब 48 नंबर लाना है।
अब बिहार की जनरल कैटेगरी की फीमेल और बिहार के अलावा अदर स्टेट की जो फीमेल हैं इनको 32 परसेंट यानी उनतालीस नंबर यहां पर लाना है। तो इस चीज को आपने यहां पर समझ लिया। अब देखिए आते हैं कट ऑफ पर। तो अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो जनरल में जो कम से कम नंबर आपके होने चाहिए वो 60 होने चाहिए। देखिए अंडर 60 जिसके हैं उसका सिलेक्शन होने के चांस हैं, नहीं भी हैं, लेकिन अगर आप 60 स्कोर पर हैं तो मैं कह सकता हूं कि बिल्कुल आप सेफ स्कोर पर हैं। और अगर आप 62 प्लस स्कोर पर हैं तो मैं कह सकता हूं 101 परसेंट आपका यहां पर सिलेक्शन हो जाएगा। तो कट ऑफ जो रहेगी वो 60 नंबर से लेकर के बासठ नंबर तक जो बिहार के जनरल कैटेगरी के मेल स्टूडेंट हैं उनकी यहां पर रहने वाली है। और जो बिहार के जनरल जनरल कैटेगरी के मेल स्टूडेंट होंगे, अदर स्टेट के जब जो भी कैंडिडेट होंगे वो भी जनरल कैटेगरी में ही यहाँ पर काउंट किए जाएंगे। तो अदर स्टेट के मेल कैटेगरी के जो भी स्टूडेंट होंगे, चाहे आप जिस कैटेगरी से आते हो, आप जैसे ही बिहार में पहुंचेंगे आप अदर स्टेट के जो भी साथी होते हैं वो जनरल कैटेगरी में ऑटोमेटिक हो जाते हैं। तो यहाँ पर आपके लिए भी यही सेम कट ऑफ रहेगी। तो जनरल कैटेगरी के मेल अभ्यर्थियों की जो यहाँ पर कट ऑफ रहेगी वो 60 नंबर से लेकर के बासठ नंबर तक यहाँ पर रहेगी, इससे ज़्यादा नहीं जाने वाली है। मैं खुद यहाँ पर दावा करता हूँ, काफ़ी रिसर्च हमने किया, काफ़ी मेहनत किया। तो 60 नंबर से बासठ नंबर के बीच अगर हैं तो बिल्कुल आप जो है आराम से मस्ती करिए, लेकिन अगर अंडर 60 हैं तो थोड़ा सी यहाँ पर दिक्कत है। फिर आप जो भी तैयारी कर रहे हैं उसकी तैयारी आप अच्छे तरीके से करते रहिए। और सिक्स टू एट्थ की तैयारी तो सभी को करनी है, और अपेयरिंग वालों को मौका यहाँ पर सीटेट बीएड और बीटीसी अपेयरिंग वालों को मौका यहाँ पर दिया जा सकता है। ओबीसी पता है जो बिहार के रहने वाले होंगे उन्हीं को इसका लाभ मिलेगा। अट्ठावन नंबर से साठ नंबर के बीच अगर ओबीसी वाले हैं तो इनका सिलेक्शन हो जाएगा। वहीं पर अदर स्टेट की कट ऑफ साठ से बासठ ही रहेगी, चाहे ओबीसी वाला कैंडिडेट हो। ईबीसी की जो कट ऑफ है वो पचपन से सत्तावन के बीच यहाँ पर रहने वाली है। एससी, एसटी, पीएच और फीमेल की जो कट ऑफ है वो उनतालीस से पैंतालीस नंबर यहाँ पर रहने वाली है। जो बिहार के रहने वाले हैं, एससी के लोग, एसटी के लोग, पीएच कैटेगरी के लोग और फीमेल के लोग जो बिहार के निवासी हैं, इनकी कट ऑफ उनतालीस से पैंतालीस यहाँ पर रहेगी। अधिकतम पैंतालीस जाएगी, कम से कम उनतालीस यहाँ पर रहेगी। अब देखिए यहाँ पर अगर आप फीमेल हैं, अदर स्टेट से हैं, चाहे यूपी, राजस्थान, हरियाणा जिस भी स्टेट से होंगे, आपके नंबर जो होंगे, जो कट ऑफ आपकी रहेगी पचास से पचपन, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी, किसी भी कीमत पर ज़्यादा नहीं जाएगी। तो पचास से पचपन अगर हैं, फीमेल कैटेगरी की हैं, आप अदर स्टेट की हैं, तो बिल्कुल यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएंगे। वहीं पर अदर स्टेट के मेल कैटेगरी की जो, जो कट ऑफ है वो साठ से बासठ नंबर यहाँ पर रहने वाली है। आप लोगों को क्या कुछ मानना है, कट ऑफ कितनी सही है, मैं मैंने जो पूरे एनालिसिस किया है, आप एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। ईडब्ल्यूएस के जो कट ऑफ है वो बिहार के अभ्यर्थियों को ही लाभ मिलेगा, अट्ठावन नंबर से लेकर के साठ नंबर यहाँ पर रहने वाली है। अब मैं समराइज कर दूं, जनरल कैटेगरी में अगर आपके साठ नंबर हैं बिल्कुल आप यहाँ पर सेलेक्ट हैं।
और कम से कम साठ नंबर होने चाहिए सिलेक्शन के लिए जनरल कैटेगरी में, चाहे बिहार हो चाहे अदर स्टेट हो। ओबीसी के जो बिहार के रहने वाले अट्ठावन नंबर, ईबीसी बिहार के रहने वाले पचपन नंबर कम से कम, एससी एसटी और पीएच प्लस फीमेल जो बिहार के रहने वाले कम से कम उनतालीस नंबर चाहिए। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो बिहार के रहने वाले हैं अट्ठावन नंबर चाहिए। अधिकतम जो कट ऑफ आपकी जा सकती है जनरल कैटेगरी में बासठ नंबर, चाहे वो बिहार राज्य के रहने वाले हों चाहे आप अदर स्टेट के रहने वाले हों। तो यहाँ पर आपने समझ लिया अधिकतम कट ऑफ बासठ नंबर ही जनरल कैटेगरी के यहाँ पर रहने वाली है। ओबीसी के कट ऑफ अधिकतम साठ नंबर जो बिहार के रहने वाले हैं, ईबीसी जो बिहार के रहने वाले अधिकतम सत्तावन नंबर कट ऑफ जाएगी। एससी एसटी पीएच और फीमेल अधिकतम कट ऑफ यहाँ पर पैंतालीस नंबर रहेगी, इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगी आपकी जो बिहार के रहने वाली हैं। और इसके अलावा यहाँ पर जो फीमेल अदर स्टेट की हैं उनकी जो कम से कम पचास नंबर होने ही चाहिए और अधिकतम जो कट ऑफ इनकी जाएगी वो पचपन नंबर, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी। तो पचास से पचपन के बीच यहाँ पर कट ऑफ रहेगी। और ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ है वो अधिकतम साठ अंक रहेगी, इससे ज़्यादा नहीं रहेगी। तो I hope सारी चीज़ें हमने यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से कंफर्म कर दी है। बाकी कुछ लोग ऐसे हैं जो डेली कट ऑफ बताते हैं, डेली कट ऑफ चेंज करते हैं, डेली एनालिसिस लेकर के आते हैं। मैं डेली नहीं कर पाता हूँ, लेकिन जब मेरे पास फैक्ट आया कि नियोजित शिक्षक यहाँ पर भाई सीट अपनी खाली करेंगे, सीटेट के रिजल्ट को जो हमने देखा और एनालिसिस किया कि दस परसेंट ही रिजल्ट यहाँ पर आ रहा है, फिर मैंने देखा कि बिहार से कितने लोग यहाँ पर सम्मिलित हुए थे और इसके बाद प्रोविजनल आंसर के आने के बाद सबके मार्क्स यहाँ पर तीन से सात नंबर घटे हुए हैं। ऑब्जेक्शन जो किया गया है उसका फ़ायदा मिलेगा। देखिए ऑब्जेक्शन चाहे जिसने भी किया हो, लेकिन जब आंसर की आएगी चेंज होगी तो सबके मार्क्स यहाँ पर कम ज़्यादा होंगे। मतलब अगर आपका आंसर वो सही हो जाता है तो मार्क्स बढ़ जाएंगे, अगर गलत हो जाता है तो मार्क्स आपके यहाँ पर घट जाएंगे। और एनसीटीई का लेटर से यहाँ पर सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी। तो कुछ ऐसे मुद्दे थे, दस प्लस पॉइंट ऐसे थे जिन पर बातचीत करनी थी आपके सामने और हमने यहाँ पर कट ऑफ बता दी। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जब कट ऑफ आएगी तो आप इसे मैच करवा लीजिएगा। और ये फाइनल कट ऑफ रहेगी, डीबी की कट ऑफ जो आएगी उसके बाद जो फाइनल कट ऑफ रहने वाली वो ये कट ऑफ रहेगी। और डीबी की जो कट ऑफ आएगी उसमें कहा गया कि एक लाख प्लस जो बच्चे होंगे वो यहाँ पर जो क्वालिफाई किए जाएंगे, तो एक लाख प्लस बच्चे क्वालिफाई किए जाएंगे। नियोजित शिक्षक अपनी सीट छोड़ देंगे, ठीक है। और बहुत से ऐसे छात्र होंगे जो कहीं ना कहीं सेलेक्ट हैं, वो भी अपनी सीट छोड़ेंगे, tgt pgt वाले भी अपनी सीट छोड़ेंगे। तो मैं मोटा मोटा मान सकता हूं कि दस हज़ार सीट ऐसे ही खाली हो जाएगी, लगभग दस हज़ार जो बच्चे होंगे वो बाहर होंगे। तो बिल्कुल यही कट ऑफ यहाँ पर जाने वाली है। बाकी अस्सी हज़ार का सिलेक्शन यहाँ पर हो जाएगा। I hope सारी चीज़ें यहाँ क्लियर हो चुकी होंगी। फिर से मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए thank watching this video.